मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में प्रथम मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला जोधपुर में भारत सरकार की सहायता से कब स्थापित की गई? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं कि Rajasthan की पहली मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला कहाँ पे है, तो ये Rajasthan में जोधपुर के अंदर है और भारत सरकार की सहायता से इसकी स्थापना कब की गई। ठीक है, तो यहाँ पे सीधा सा पूछा जाएगा कि जोधपुर में Rajasthan की पहली मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला की स्थापना कब की गई, तो 1958 में की गई। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में साल्ट म्यूजियम की स्थापना की गई है। Rajasthan राज्य के अंदर जो है साल्ट म्यूजियम की जो स्थापना की गई वो कहाँ पे की गई है, जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यह सांभर साल्ट लेक पे की गई है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा, कहाँ पे, सांभर साल्ट लेक पे। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में राम सागर वन विहार कहाँ स्थित है? Rajasthan में राम सागर वन विहार जो है कौन से जिले के अंदर है? कोटा, धौलपुर, बांसवाड़ा। जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा और वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा। तो रामसागर वन विहार जो कि धौलपुर के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, Rajasthan जोधपुर में किस वर्ष मरुस्थल वृक्षारोपण तथा अनुसंधान केंद्र खोला गया? Rajasthan जोधपुर के अंदर जो है मरुस्थल वृक्षारोपण एवं अनुसंधान केंद्र जो है कब खोला गया था? 1952 में खोला गया था। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में कई बार पूछे जा सकते हैं। Rajasthan में कहाँ से मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का शुभारंभ किया गया? Rajasthan के अंदर किस जिले से मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का जो शुभारंभ है वो किया गया था? सूरतगढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा या जयपुर? तो सूरतगढ़ से किया गया था। सूरतगढ़ कहाँ है? तो ये गंगानगर जिले के अंदर है। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, Rajasthan के वनों से प्राप्त उपजों में से किसका उपयोग ग्रामोफोन रिकॉर्ड पॉलिश आदि में होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Rajasthan के वनों से प्राप्त या फिर उपजो उपयोग, इसका उपयोग किस में किया जाता है? ग्रामोफोन रिकॉर्ड पॉलिश आदि में। तो उसका नाम आपको बताना है जो वनों से प्राप्त होता है। तो लाख, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, भूकंप की दृष्टि से Rajasthan को कितने जोन में बांटा गया है? भूकंप की दृष्टि से Rajasthan को कितने जोन में बांटा गया है? तो तीन भागों में बांटा गया है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, एशिया में चिनाई वाला सबसे ऊंचा बांध, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा गया है। एशिया का चिनाई के मामले में सबसे ऊंचा बांध। इस तरह के सारे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Rajasthan जीके का कोई भी important question आपसे छूटेगा नहीं, डेली आपको ऐसे important question की क्लासेज मिलती रहेगी। तो एशिया में चिनाई वाला सबसे ऊंचा बांध है जाखम बांध, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, Rajasthan में प्रवासी पक्षियों के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? Rajasthan के अंदर प्रवासी पक्षियों के लिए कौन सा अभ्यारण्य जो कि फेमस है? तो बंद बरेठा अभ्यारण्य, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, Rajasthan में खारे पानी की झीलें सांबर, डीडवाना और पंचमदराज किस महासागर के अवशेष है? Rajasthan की खारे पानी की प्रमुख झीलें हैं जो इसमें सांबर हो गया, डीडवाना हो गया, पंचमंदरा हो गया, तो ये किस महासागर के अवशेष है? टेथिस महासागर, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। याद कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan राज्य में गैर कृषि कार्यों में उपयोग में आने वाली भूमि का सर्वाधिक क्षेत्र किस जिले का? एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, आगे भी पूछा जा सकता है कि Rajasthan के किस जिले की जो भूमि है वो गैर कृषि कार्य यानी कृषि के अलावा अन्य कार्यों के उपयोग में लाई जाती है, वो है बीकानेर जिला, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, सांबर झील से नमक उत्पादन कार्य हिंदुस्तान नमक कंपनी द्वारा किया जा रहा है, ये किसका उपक्रम है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरह के प्रश्न एग्जाम में बनते हैं और बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं या फिर गलती कर देते हैं। तो यहाँ पे बच्चे क्या करेंगे कि सांबर झील जो कि Rajasthan में है तो यहाँ पे राज्य सरकार नहीं होगा, क्योंकि सांबर झील से जो नमक का कार्य चल रहा है वो हिंदुस्तान नमक कंपनी के द्वारा चल रहा है और ये कार्य करवा रही है केंद्र सरकार, भारत सरकार, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan में पके हुए केर को क्या कहा जाता है? देखिए Rajasthan के केर बहुत फेमस है, जिसे केर का अचार हो गया, तो ये पके हुए केरों को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट कीजिएगा, जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा, ठीक है। तो पके हुए केरों को ढीलू कहा जाता है। इस तरह के प्रश्न भी बनते हैं और जो ग्रामीण बच्चे हैं वो अक्सर सही कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, Rajasthan में काजरी या केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? Rajasthan के अंदर या तो आप इसे काजरी कह सकते हैं या फिर केंद्रीय शुष्क अनु-, क्षेत्र अनुसंधान केंद्र, तो ये है जोधपुर के अंदर, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। काजरी से सीधा उत्तर बनेगा जोधपुर, ऑप्शन डी।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, Rajasthan के भौगोलिक प्रदेशों का निर्धारण सर्वप्रथम प्रोफेसर वी सी मिश्रा ने किस पुस्तक में किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, Rajasthan के भौगोलिक प्रदेशों का जो निर्धारण है सबसे पहले वी सी मिश्रा ने किस पुस्तक में किया था? तो Rajasthan का भूगोल जो कि बहुत ही फेमस बुक है और इसके अंदर इन्होंने Rajasthan के भौगोलिक प्रदेशों का जो निर्धारण किया था, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, Rajasthan में अबली मीणी का महल किस अभ्यारण्य के अंदर है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग उत्तर दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Rajasthan के अंदर अबली मीणी का जो महल है वो किस अभ्यारण्य के अंदर है? तो दर्रा अभ्यारण्य, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, सांकड़ा बांध किस जिले के अंदर है? Rajasthan में सांकड़ा बांध जो कि किस जिले के अंदर है? जोधपुर, टोंक, जयपुर या अलवर? जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा। तो सांकड़ा बांध है वो अलवर के अंदर है, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan में भरतपुर, करौली और धौलपुर क्षेत्र किस प्राचीन नाम से जाना जाता है? Rajasthan के अंदर भरतपुर, करौली और धौलपुर जो क्षेत्र है प्राचीन किस नाम से जाना जाता है? तो इन्हें सूरसेन कहा जाता था, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, Rajasthan में वार्षिक वर्षा का औसत है। Rajasthan के अंदर वार्षिक वर्षा का जो औसतन कितना है? तो 57 से 58 सेमी, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। इजी क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, Rajasthan में अरावली पर्वतमाला की सर्वाधिक ऊंचाई एवं चौड़ाई विद्यमान है। Rajasthan में अरावली पर्वतमाला की सबसे ज़्यादा ऊंचाई और सबसे ज़्यादा चौड़ाई कहाँ पे, कौन से क्षेत्र के अंदर है? तो ये दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र के अंदर है, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, Rajasthan राज्य में गुलदार किसे कहा जाता है? Rajasthan राज्य में गुलदार किसे कहा जाता है? शेर, चींटियों, छिपकली या बघेरा को? तो Rajasthan में गुलदार है बघेरा को कहा जाता है, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, Rajasthan में चोपड़ा झील किस जिले के अंदर है? Rajasthan में चोपड़ा झील किस जिले के अंदर है? तो ये पाली के अंदर है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद कीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो चोपड़ा झील पाली के अंदर है, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, Rajasthan में अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत कौन से जिले आते हैं? Rajasthan के अंदर बहुत ज़्यादा आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंदर कौन से कौन से जिले आते हैं? तो एक बांसवाड़ा हो गया और दूसरा झालावाड़, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद कीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, Rajasthan में हेमावास बांध कहाँ पे, किस जिले के अंदर? Rajasthan के अंदर हेमावास बांध है, तो ये पाली के अंदर है। important question है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात वन्य जीवों के संरक्षण की आधारशिला कब रखी गई थी? आज़ादी के पश्चात वन्य जीवों के संरक्षण की आधारशिला जो है कब रखी गई थी? सात नवंबर 1955 को, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सांबर झील की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? सांबर झील की समुद्र तल से ऊंचाई आपको बतानी है। इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट कीजिएगा और ये भी बताइएगा कि पच्चीस में से आपके कितने सही है, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आप लोग आज ही सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपको रोजाना Rajasthan जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे और पास में जो बेल आइकन बनी है उसको भी दबा लीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर भी कर देना। Thank you and best of luck.